लानत है, इस आदमी के पास शक्तिशाली ध्वनि कौशल है। स्काई पैलेस में दर्शकों के मुंह खुले के खुले रह गए। यूं सुई बहुत खुश लग रही थी। उसने यूं चांदकोन की ओर देखा और पूछा, पिताजी, क्या इसका मतलब यह है कि हानसेन ने परीक्षा उत्तीर्ण कर ली है? मुझे भी ऐसा ही लगता है। यूं चांदकोंग ने देखा कि हान सेन की तलवार उसके मजबूत दिमाग का एक हिस्सा व्यक्त करती है, लेकिन चूंकि यूं चांदकोंग ध्वनि शक्तियों में कुशल नहीं था, इसलिए वह बहुत सटीक रूप से निर्णय नहीं कर सका। अब आपकी बारी है। लोन बैम्बू ने हान सेन द्वारा लिखे गए शब्दों को देखा और आश्चर्य की एक झलक के बाद वह अपनी सामान्य स्थिति में लौट आया। उसने हान सेन से शांति से बात की। हान सेन खुश था। उन्होंने सिक्स पाथस सम्राट से सिक्स पाथस तलवार कौशल सीखा था। इनमें सोनिक स्वॉर्ड भी शामिल था, जिसे सीखने में भी उन्होंने समय लगाया। ये सौभाग्य की बात थी कि उसने भी यह सीख लिया था। यदि उसने ऐसा नहीं किया होता तो वह वहीं हार गया होता।
Please like and subscribe my channel Ace My Man Ace 4478.
छह पथ तलवार कौशल बहुत मजबूत थे। वे जीनो ब्रह्मांड में प्रचलित तलवार कौशल से बदतर कुछ भी नहीं हो सकते थे। यदि उनका जन्म यहीं हुआ होता तो सिक्स पाथर्स निश्चित रूप से एक प्रसिद्ध तलवारबाज होते। सिक्स पाथर्स तलवार कौशल के बारे में सोचते हुए हान सेन ने मन में सोचा, सिक्स पाथर्स की आत्मा तलवार अवसाद को ट्रिगर कर सकती है और दुश्मनों की इच्छा को तोड़ सकती है। इससे वे अवसाद में आ सकते हैं। लोन बैम्बू ने बहुत कुछ अनुभव किया है, इसलिए वह पहले से ही काफी उदास होगा। जो व्यक्ति जितना अधिक उदास होगा, यह उतना ही अधिक प्रभावी होगा। आखिरकार शायद मेरे जीतने की संभावना है। हान सेन ने लोन बैम्बू को देखा और मुस्कुराया। मेरे पास तलवार है, आप चाहें तो इसे देख सकते हैं। हाँ, कृपया, लोन बैम्बू ने उत्तर दिया। हान सेन ने एक कौशल चलाया। जब उन्होंने सिक्स पाथर्स की तलवार कौशल सीखी, तो उन्होंने सबसे पहले हॉट स्वॉर्ड सीखी। उसने अन्य पांचों का अधिक अभ्यास नहीं किया था, लेकिन उसने इसका भरपूर उपयोग किया था। अन्य लोग इस मामले में उसकी दक्षता के तुलनीय नहीं थे। उसने अपनी दाहिनी उंगली और मध्यमा उंगली को एक साथ रखा। यह एक तलवार की तरह लग रहा था और इसके साथ उसने लोन बम्बू के माथे पर इशारा किया। लोन बैम्बू ने चकमा नहीं दिया। शांति से उसने हान सेन का प्रदर्शन देखा, लेकिन जब हान सेन की तलवार की हवा उसके माथे पर आई तो लोन बैम्बू का चेहरा बदल गया। स्काई पैलेस के राजाओं ने लोन बैम्बू के चेहरे में बदलाव देखा और उन्होंने जो देखा उससे वे स्तब्ध रह गए। वे यह नहीं देख सके कि उस तलवार में ऐसा क्या खास था कि उसका चेहरा इस तरह बदल गया। सामान्य लोगों और यहाँ तक कि स्वयं राजाओं ने भी सोचा कि यह एक औसत हड़ताल थी।
इसमें कुछ खास नहीं था, या ऐसा लग रहा था। ये वास्तव में एक सामान्य हड़ताल की तरह लग रहा था। यह क्या है? क्या ये कुछ अलग है? मैं इसके अंदर की शक्ति नहीं देख सकता। यदि आप इसे देख सके तो आप लोन बैम्बू बन जाएंगे। अरे नहीं, हान सेन लोन बैम्बू को इतना हिलाने वाला शीर्ष शत्रु है। एक सेकंड बाद हान सेन की उंगली लोन बैम्बू के माथे पर थी। फिर उसने इसे खींच लिया। वह अपने पद पर लौट आए। लोन बम्बू का ठंडा चेहरा बुरी तरह विकृत हो रहा था। उसकी आंखें लाल रक्त वाहिकाओं से भरी थीं। वो कुछ नियंत्रित करने की कोशिश कर रहा था, लेकिन उस पर डरावनी शक्ति भारी पड़ती जा रही थी। उसके शरीर में शक्ति एक क्रोधित जानवर की तरह थी जो उसके अंदर घूम रहा था। उसने इसकी उपस्थिति का केवल कुछ ही खुलासा किया था, लेकिन ये स्पष्ट रूप से डरावना था। अरे नहीं, हान सेन की हड़ताल ने लोन बैम्बू के राक्षसों को भड़का दिया है। यूं चांदकोन के चेहरे का रंग थोड़ा उड़ गया। पिताजी, क्या हो रहा है? यून सुई और अन्य लोगों को भी समझ नहीं आया। वे सब उसकी ओर देखने लगे। यून चांगकोंग जटिल लग रहा था और उसने समझाया, लोन बैम्बू की मानसिक यातना कष्टदायी थी और वह अपनी इच्छा शक्ति के बल पर दस हजार बुरे सपनों को झेलता रहा। भले ही उसने इसे सहन किया, लेकिन उसे कभी शांति महसूस नहीं हुई। ये वैसा ही है जैसे बाढ़ आती है और आप पानी के बहाव को रोकने के लिए एक बांध बनाते हैं। यह एक जलाशय है। सारा पानी जहां है वहीं रुक जाता है, लेकिन खत्म नहीं होता। यह अभी भी वहां है। जितना अधिक वह इन विचारों को रोकता है, उसे उतना ही अधिक अवसाद महसूस होता है। कल्पना कीजिए कि दस हजार जिंदगियों के संघर्षों को आपके दिमाग में रखना कितना डरावना होगा। लेकिन दस हजार दुस्वप्नों को सहन किया गया और वह अवसाद के बावजूद जीवित रहा। बिना किसी रुकावट के इसे बांध से दूर रखने से काम चल सकता है। लेकिन ऐसा लगता है कि हान सेन की तलवार ने अवसाद को कार्रवाई के लिए प्रेरित किया है। दबी हुई भावनाएं, जो दस हजार वर्षों से बनी हुई थीं, एक विस्फोट में मुक्त हो गई हैं। लोन बम्बू की मानसिक दृढ़ता टूट चुकी थी। उसका दस हजार साल का अवसाद आ गया है। यह उसके द्वारा अनुभव किए गए किसी भी जीवन में उसने जो कुछ भी महसूस किया, उससे भी अधिक डरावना है। वह अवसाद अब उसे बहुत अच्छी तरह से तोड़ सकता है, और यदि वह एक राजा होता तो भी शायद यह ऐसा ही होता। अकेला बांस। यूं चांगकोंग ने बात करना बंद कर दिया। वह चिंतित लग रहा था। अकेला बांस एक जानवर की तरह सांस ले रहा था, उसकी हरी नसें फड़क रही थीं। उसकी उपस्थिति अपना संयम खोती जा रही थी। वह एक राक्षस की तरह लग रहा था, लगभग अपने पिंजरे से मुक्त हो गया था। जो छात्र ये देख रहे थे वे इस दृश्य को देखकर भयभीत हो गए।
गर्जन। अकेला बांस आकाश की ओर गरजा। उसके अंदर की ऊर्जा मुक्त हो गई और फूट पड़ी। पूरा स्थान डरावनी भावनाओं से भर गया जिसका वर्णन करना कठिन था। हान सेन मैदान में था। यहाँ तक कि रिंग के बाहर के छात्र भी लोन बैम्बू को महसूस कर सकते थे, भले ही उनकी इच्छा शक्ति कमजोर हो। उनकी आंखों से आंसू बहने लगे। उन्हें निराशा महसूस हुई और उन्होंने मरने की कामना की। कुछ बैरन छात्र स्वयं पर नियंत्रण नहीं रख सके। उन्होंने अपनी तलवारें निकाली और उन्हें अपनी गर्दनों पर रख लिया। ऐसा लगा मानो अब कोई आशा नहीं रही और केवल उदासी ही छाई रहेगी। उन्हें ऐसा महसूस हुआ जैसे कि जीने के लिए कुछ भी नहीं बचा है और वे केवल मृत्यु ही चाहते थे। हम्फ, महल से एक आह निकली। कुछ अजीब ताकतों ने अखाड़े को फिर से सक्रिय कर दिया, इसे लोन बैम्बू और उसकी शक्ति से अलग कर दिया। जो छात्र खुद को काटने जा रहे थे, वे स्तब्ध रह गए। जो कुछ हुआ उससे वे इतने डरे हुए थे कि उनमें से कई ने खुद को परेशान कर लिया था। मैदान में लोन बैम्बू ने डरावनी उपस्थिति के साथ हान सेन को देखा। उसका चेहरा डरावना लग रहा था। हान सेन को उम्मीद नहीं थी कि लोन बम्बू का अवसाद इतना भारी होगा। यह उसकी सभी अपेक्षाओं से अधिक था और उसे अपने किए पर पछतावा हुआ। यदि लोन बैम्बू दबाव का सामना नहीं कर सका और खुद को मारने की कोशिश की, भले ही स्काई पैलेस के कुलीन लोगों ने उसे बचा लिया हो, वह टूटे मन के साथ जीना जारी रखेगा। हान सेन जीतना चाहता था, हाँ, लेकिन वह लोन बैम्बू को नष्ट नहीं करना चाहता था। लेकिन अब रुकने में बहुत देर हो चुकी थी। उसने लोन बैम्बू के अवसाद को जन्म दिया था और हान सेन भी इसे दबा नहीं सका। पिताजी, क्या हो रहा है? इस बार युन सुशांग भी अस्थिर लग रहा था। युन चांग कोंग उदास लग रहा था और उसने धीरे से कहा, हान सेन की प्रतिभाएं बहुत डरावनी हैं। उन्होंने लोन बैम्बू के अवसाद की मात्रा को पूरी तरह से ट्रिगर कर दिया है। लोन बैम्बू के राक्षस जाग गए हैं। इससे अब दो संभावनाएं सामने आती हैं। या तो वह राक्षस को हरा देता है और अपने पिछले स्वरूप में लौट आता है, या फिर वह उसके आगे झुक जाता है। अगर ऐसा होता है तो वह आत्महत्या करने या लोगों को मारने की कोशिश भी कर सकता है। क्या ब्रदर लोन बैम्बू इसे बना सकता है? हजार पंखों वाली क्रेन ने पूछा। मुश्किल, यूं चांगकोंग ने केवल एक शब्द बोला। जीना कठिन है और जीवन धूसर है। इस बार हान सेन को इस तथ्य को स्वीकार करना पड़ा कि उसने दूसरे व्यक्ति को नुकसान पहुंचाने के लिए कुछ किया था जिससे उसे कोई फायदा नहीं होगा। उसने एक ऐसा बांध तोड़ दिया था जिसने हजारों जन्मों की उथल-पुथल और दर्द को रोक दिया था। इसने एक राक्षस को मुक्त कर दिया था। अखाड़े से बाहर के छात्रों को अभिजात वर्ग द्वारा संरक्षित किया गया था, इसलिए लोन बैम्बू की भावनाएं अखाड़े के अंदर ही फंस गईं।
और उस क्षेत्र में केवल लोन बैम्बू और हान सेन ही दर्द के उस ज्वार के खिलाफ खड़े थे। लोन बैम्बू से उपजी मनहूस भावनाएँ हान सेन पर भारी पड़ रही थीं। हान सेन को ऐसा महसूस हुआ मानो उसका जीवन अंधकारपूर्ण, हताश, दर्दनाक, दुखद और पछतावे से भरा था। ये सभी भावनाएँ एक साथ उस पर हावी हो रही थीं। चाहे उसकी इच्छाशक्ति कितनी भी मजबूत क्यों न हो, वह उन सभी को रोक नहीं सका। एक सुंदर युवा दुल्हन लाल बग्घी से बाहर निकली। उसकी शादी एक खूबसूरत आदमी से होनी थी, लेकिन समारोह के दौरान चोरों के एक समूह ने धावा बोल दिया। चाकुओं की रोशनी चमक उठी और हर जगह खून फैल गया। अश्लील हँसी हवा में गूंज रही थी। होने वाली खूबसूरत दुल्हन की उसके पति के सामने बलात्कार करके हत्या कर दी गई। इस जीवन में लोन बैम्बू की मृत्यु अपनी आँखें बंद किए बिना हो गई। एक जंगल में एक माँ बाघिन दो शावकों के साथ खेल रही थी, लेकिन अचानक गोली चलने की आवाज आई। माँ बाघ को ट्रैंक्विलाइजर से मारा गया और वह स्थिर हो गई। उसने देखा कि उसके दो बच्चों की खाल उतारी गई और उन्हें पकाया गया। शिकारियों ने उन्हें तब तक खाया जब तक उनका आखिरी टुकड़ा भी खत्म नहीं हो गया। बाघ की आँखों से खून के आँसू छलक पड़े। इस जीवन में लोन बैम्बू को मरना पसंद था। आकाश में एक तलवारबाज अनेक शत्रुओं से युद्ध कर रहा था। उसने कई लोगों को मार डाला, लेकिन वह घायल हो गया। वह शक्तिहीन हो गया था और वह जल्द ही अपने घावों से मर जाएगा। एक अधेड़ उम्र का आदमी एक युवा महिला को पकड़कर तलवार चलाने वाले को तिरस्कार की दृष्टि से देख रहा था। वो हंसा, अकेला बांस, बस मर जाओ। मैं तुम्हारी स्त्री के साथ खेलूंगा और तुम्हारे घर की देखभाल करूंगा। हालांकि शायद मैं आपके बेटे को मार सकता हूँ। तलवार चलाने वाला क्रोध से दहाड़ने लगा, लेकिन मौत ऐसी चीज नहीं थी जिससे वह बच सकता था। वह उस आदमी के पैरों के नीचे मर गया, उसके कपड़ों को पकड़ने की भी ताकत नहीं मिली। हर सपना निराशा का एक चक्र था। प्रत्येक जीवन, चाहे अमीर हो या गरीब, महत्वपूर्ण या तुच्छ, दुखद रूप से समाप्त हुआ। लोन बैम्बू की निराशा हान सेन को पागल बना रही थी। हान सेन पर भारी अवसाद छा गया क्योंकि उसने देखा कि लोन बैम्बू किस संघर्ष से गुजर रहा था। हालांकि उसे लोन बैम्बू के सभी बुरे सपनों का अनुभव नहीं करना पड़ा, लेकिन उसने लोन बैम्बू की याद में सबसे दुखद दृश्य देखे। वे सीधे हान सेन के दिमाग में भेजे गए और उन्होंने हान सेन को ऐसा महसूस कराया जैसे वह वहीं था। हान सेन अतिक्रमित अवसाद को हराने के लिए अपनी इच्छाशक्ति का उपयोग करना चाहता था, लेकिन ये बहुत डरावना था।
वह इसे रोक नहीं सका। उसे उन सभी दुखद कहानियों का अनुभव करने के लिए मजबूर किया गया और उन्होंने उसे आहत किया। वह मरना चाहता था। हान सेन ने तुरंत लोन बैम्बू के साथ अवसाद से लड़ने की कोशिश पर ध्यान केंद्रित किया। उस मैदान में लोन बैम्बू और हान सेन एक दूसरे के सामने खड़े थे। लोन बैम्बू एक राक्षस की तरह लग रहा था और हान सेन ने अपनी आंखें बंद कर ली थीं, उसके चेहरे से सारा रंग उड़ गया था। अब जो शांति थी वह तलवारबाजी से भी अधिक डरावनी थी। लोन बैम्बू की भयानक उपस्थिति का परिमाण बढ़ता जा रहा था। यह एक टूटे हुए बांध की तरह था जो बाढ़ को रोक नहीं सका। अकेला बांस निराश दिख रहा था, मानो वह हर चीज को बर्बाद कर देना चाहता हो। उसका हाथ उसकी कमर पर पड़ी जैद तलवार पर चला गया। अरे नहीं, लोन बैम्बू अब इसे रोक नहीं सकता, युन चांग कोंग ने बीमार दिखते हुए कहा। स्काई पैलेस के बुजुर्ग मैदान में पहुंचे। वे सभी लोन बैम्बू को गंभीरता से देखने लगे। हजारों वर्षों की उदासी और अकेलापन कुछ ऐसा था जिसे कोई राजा भी नहीं झेल सकता था। यहाँ तक कि स्काई पैलेस के नेता स्वयं भी ऐसा कुछ ठीक नहीं कर सके। वे केवल देखते रह सकते थे, क्योंकि वे उसकी मदद नहीं कर सकते थे। यदि आप अपने दिल में बीमार थे, तो आपको अपनी मदद स्वयं करनी होगी। यदि लोन बैम्बू ऐसा नहीं कर सका, तो भगवान भी उसे नहीं बचा सकते। हान सेन लोन बैम्बू से बेहतर नहीं था, और अब वह उस अवसाद से लड़ रहा था। उसकी इच्छाशक्ति को उसके भीतर फैल रहा खोखलापन निगल रहा था। कोई भी इंसान कितना भी ताकतवर क्यों न हो, हर किसी में कुछ हद तक सहानुभूति होती है। हान सेन जिन जिंदगियों को देख रहा था उसे देखकर भगवान भी रो पड़ेंगे। और हान सेन सिर्फ एक इंसान था। हान सेन की आंखें धुंधली होने लगी थीं और उसका शरीर मौत जैसा महसूस हो रहा था। अरे नहीं, हान सेन पर लोन बैम्बू के दानव ने हमला कर दिया है। थाउजेंड फेदर क्रेन देख सकती थी कि कुछ गड़बड़ है। उसने युन चांगकोंग से कहा, मास्टर, क्या हमें हान सेन को वहां से ले जाना चाहिए? हान सेन को अब स्थानांतरित नहीं किया जा सकता। वो वही है जिसने लोन बैम्बू के अवसाद को जन्म दिया। उनकी मौजूदगी से लोन बैम्बू को मदद मिल रही है। वह अब भी जीतना चाहता है। यदि हान सेन को ले जाया गया तो लोन बैम्बू अपना उद्देश्य खो देगा। वह पूरी तरह से टूट जाएगा और फिर कोई उम्मीद नहीं बचेगी, युन चांदकोंग ने अपना सिर हिलाते हुए कहा। लोन बम्बू की आंखें कातिल लग रही थीं और उसका चेहरा राक्षसी लग रहा था। उसकी सांसें उखड़ रही थीं। उसके हाथ की हरी नसें उभरी हुई थीं, जिससे त्वचा खींच रही थी।
उसने धीरे से अपनी जैद तलवार निकाली। जैद तलवार एक पहाड़ की तरह थी। स्काई पैलेस में एक महिला ने भौहें सिकोड़ ली। नेता, अकेला बांस अपने दानव को नियंत्रित नहीं कर सकता। क्या आप मदद नहीं करेंगे? स्काई पैलेस के नेता ने सिर हिलाया। अगर हम अभी हमला करते हैं तो हम केवल एक लाश बचाएंगे। उसे खुद को बचाना होगा। राक्षस उसके दिल में है। वो खुद को कैसे बचाएगा? महिला ने कहा। स्काई पैलेस नेता ने चुपचाप कहा, अगर उसकी इच्छा है तो उसके पास अभी भी जीवित रहने का मौका है। उसे वह विश्वास कहाँ मिलेगा जिसकी उसे आवश्यकता है? महिला ने पूछा। स्काई पैलेस नेता ने कोई उत्तर नहीं दिया। उसने मैदान की ओर देखा, जहां हान सेन और लोन बैम्बू थे। लोन बैम्बू ने एक जेड तलवार खींची थी। यह एक साफ ब्लेड था, जिसकी सतह पर एक भी निशान या धूल का कण नहीं था। लेकिन जेड तलवार की आभा भयानक थी, मानो वह नरक की सारी आग ले जा रही हो। फिर अवसाद के बोझ के नीचे लोन बैम्बू का पूरा शरीर काली आग में झुलस गया। आग देखने में परेशान करने वाली थी। लोन बैम्बू ने हान सेन की ओर जैद तलवार उठाई। वह धीरे धीरे चला, उसके होंठ हिल रहे थे। हालांकि वह इतना धीमे बोल रहा था कि कोई भी उसे सुन नहीं सकता था कि वह क्या कह रहा है। क्या लोन बैम्बू पूरी तरह से राक्षस के नियंत्रण में आ गया है? हजार पंखों वाली क्रेन ने पूछा। कई संभ्रांत लोगों और बुजुर्गों ने सोचा कि लोन बैम्बू को हृदय दानव द्वारा नियंत्रित किया जा रहा है। वह अपना गुस्सा प्रकट करना चाहता था और हान सेन को मारना चाहता था। उनकी अभिव्यक्तियां डरावनी लग रही थीं। स्काई पैलेस के छात्रों ने लोन बैम्बू को हान सेन तक पहुंचते देखा। वह एक आदमखोर राक्षस की तरह था। यह एक ऐसा दृश्य था जिसने उन्हें चौंका दिया। हान सेन निश्चल खड़ा था, उसकी आंखें अभी भी बंद थीं। ऐसा लग रहा था जैसे उसे पता ही नहीं था कि लोन बैम्बू आ रहा है। उसका चेहरा धूसर हो गया था और उसकी उपस्थिति तेजी से खत्म हो रही थी। सारे दुस्वप्न उसके दिमाग में कौंधते रहे। उन्हीं से वह संक्रमित हुआ था। हालांकि वे उसके लिए उतने वास्तविक नहीं थे जितने लोन बैम्बू के लिए थे, लेकिन वे उसके दिल में गहरे थे। लोन बैम्बू लाल आंखों के साथ हान सेन के पास आया। उसने अपनी तलवार उठाई और हान सेन पर घुमा दी। यून सुई चिल्लाई। यून चांगकोंग और बुजुर्ग अब सोच रहे थे कि क्या उन्हें हान सेन को बचाना चाहिए, लेकिन लोन बैम्बू की तलवार हान सेन तक नहीं पहुंची। उसने उसे हान सेन की नाक पर तान दिया और फिर वह एक राक्षस की तरह दहाड़ने लगा। मुझसे लड़ें, वह खोया नहीं है। भीड़ को एहसास हुआ, रोमांचित हुई। हान सेन की आंखें खुल गईं और उसने अपना घोस्ट टीथ नाइफ पकड़ लिया। जब वे भिड़े तो चाकू और तलवार से तड़तड़ाहट की आवाज होने लगी।
चाकू और तलवार के अकड़ एक साथ टूट गए। काटना, जोर लगाना, स्वाइप करना। हान सेन और लोन बैम्बू की तकनीकें बहुत सरल थीं, लेकिन वे बहुत घातक भी थीं। पहले की लड़ाइयाँ काफ़ी आश्चर्यजनक थीं, लेकिन यह एक वास्तविक लड़ाई थी। इससे पहले वे केवल कौशलों की तुलना करते रहे थे। अब जब वे लड़ रहे थे तो उनकी चाल सरल और सीधी थी, बिना किसी अतिरिक्त स्वभाव या शैली के। लेकिन फिर भी हर एक हमला अविश्वसनीय रूप से डरावना था। जीवन और मृत्यु में एक भूल का अंतर था। डांग डांग डांग, चाकू और तलवार से वार करते रहे। तलवार की हवा और चाकू की हवा अधिकतम शक्ति से चल रही थी और सेनानियों की तलवार और चाकू की हवा अखाड़े के चारों ओर घूम रही थी। जैसे जैसे भयानक लड़ाई आगे बढ़ रही थी, उनके दिमाग की ताकत बढ़ती जा रही थी और अचानक वे युद्ध के राजा वर्ग के स्तर में घुस रहे थे। वे जंगली घोड़ों की तरह थे जो दौड़ना बंद नहीं कर सकते थे। उनका दिमाग अभी भी बढ़ रहा है। ये धोखा है। क्या वे देवता बनने जा रहे हैं? वे सिर्फ अल्स हैं। वे इतने ऊपर चढ़ गए हैं क्योंकि अवसाद उन्हें आगे बढ़ा रहा है। वे उन पर पड़ने वाले प्रभाव से बच नहीं सकते। अगर वे अर्ल हैं, तो वे अपनी लीग से इतनी दूर क्यों लड़ रहे हैं? ये शर्म की बात है कि अगर वे लड़ते रहे तो कोई विजेता नहीं होगा। चाहे कोई भी शीर्ष पर आए, यह एक त्रासदी होगी। यह एक त्रासदी होगी अगर वे भी नहीं लड़े। फिलहाल भाई बम्बू को विश्वास है, यदि वे लड़ना बंद कर देंगे तो उनकी दृढ़ता अवसाद द्वारा भस्म हो जाएगी। इस लड़ाई के बाद परीक्षा जारी रखना बेकार होगा। कोई भी उन दोनों में से किसी के सामने नहीं टिक सका। यू सुई बहुत डरी हुई थी। उसने यू सुशांत का कंधा पकड़ लिया। हर चाकू और तलवार की चमक के साथ उसका दिल धड़क रहा था। वह पीली लग रही थी। यू सुशांत ने उसका हाथ पकड़ा और उसे सांत्वना दी। मास्टर, अगर वे लड़ते रहेंगे तो अवसाद उन पर और अधिक प्रभाव डालेगा। क्या हमें उन्हें रोकना चाहिए? थाउजेंड फेदर क्रेन देख सकती थी कि उनकी स्थिति खराब थी। यूं चांदकोंग ने अपना सिर हिलाया। उनके पीछे हटने में बहुत देर हो चुकी है। यदि वे ऐसा करेंगे तो वे मर जाएंगे। अभी के लिए वे केवल आगे बढ़ सकते हैं। वे नरक से गुजर रहे हैं, इसलिए उन्हें चलते रहना होगा। उन्हें मृत्यु में जीवित रहने की आवश्यकता है। यदि वे ऐसा करते हैं तो उनके पास एक मौका हो सकता है। मृत्यु में जीवित रहेंगे? यूं सुई ने जल्दी से पूछा। यूं चांदकोंग ने आह भरते हुए कहा, जैसे जैसे वे लड़ेंगे अवसाद और बढ़ेगा। लेकिन यह उस ऊर्जा का विमोचन भी है। लोन बैम्बू ने इसे सबसे लंबे समय तक दबाए रखा। यदि वह अब ये सब प्रकट करने में सक्षम है तो आशा है कि वह ठीक हो जाएगा।
ये कठिन होगा, लेकिन वो और कुछ नहीं कर सकता। हान सेन के बारे में क्या? क्या उसे ऊर्जा जारी करने की ज़रूरत है? यूँ सुई ने पूछा। यूँ चांगकोंग ने अपना सिर हिलाया। यह उसके लिए विपरीत है। उसे कुछ भी जारी करने की ज़रूरत नहीं है। वह लोन बैम्बू के अवसाद से प्रभावित हो रहा है। दानव लोन बैम्बू के अंदर रहता है, इसलिए हानसेन अपनी भावनाओं को खुद को नष्ट करने से बचाने के लिए लड़ रहा है। वह अभी अपने जीवन के लिए संघर्ष कर रहा है, वह नहीं चाहेगा कि वह मर जाए। ये लड़ाई कैसे समाप्त होगी यह हानसेन पर निर्भर करेगा। यदि वह राक्षस के आगे झुक जाता है और मरना चाहता है तो लोन बैम्बू अपना उद्देश्य खो देगा और राक्षस के सामने भी झुक जाएगा। भले ही हानसेन उस राक्षस का सामना कर सकता है, अगर वह लोन बैम्बू से लड़ना बंद कर दे और उसे अपना अवसाद दूर करने दे तो चीजें वैसे ही खत्म हो जाएंगी। इसलिए हानसेन न तो खुद से हार सकता है और न ही लोन बैम्बू से। युन चांदकोन को सुनकर युन सुई पहले से कहीं अधिक घबरा गई। दोनों के मन मजबूत थे। किंग क्लास शील्ड के नीचे अभी भी रिसाव था। स्काई पैलेस के कई छात्र प्रभावित हुए और उनके दिल उनके सीने में जोर जोर से धड़क रहे थे। वे मरना या चीज़ों को नष्ट करना चाहते थे। मैदान के ऊपर आसमान में बादल छाए हुए थे। सफ़ेद बादल के अंदर एक जानवर था। बादल पानी की तरह फैल गया और पूरे मैदान पर छा गया। इसने मैदान में व्याप्त डरावनी भावनाओं को दबा दिया ताकि दर्शक प्रभावित न हो सकें। ये ड्रीम बीस्ट है। ड्रीम बीस्ट ने उनकी भावनाओं को दूर कर दिया। यदि उनकी भावनाएं उस स्तर तक पहुंच जाती हैं जिसे राजा वर्ग संभाल नहीं सकता। स्काई पैलेस के छात्रों को बेहतर महसूस हुआ, लेकिन बादल में जानवर कांप रहा था। राजा वर्ग के कुलीन लोग हानसेन और लोन बैम्बू द्वारा दी गई भावनाओं का सामना नहीं कर सके। उनकी भावनाएं एक राजा वर्ग के प्राणी की सीमा से कहीं अधिक थीं। यही कारण है कि ड्रीम बीस्ट को सामने आना पड़ा और भावनाओं को दबाने में मदद करनी पड़ी। ये सुनिश्चित करना था कि भावनाएं और अवसाद छात्रों को इतना प्रभावित न करें कि उन्हें स्थायी रूप से नुकसान पहुंचे। बहुत से लोग इस तरह के अवसाद को सहन नहीं कर पाते और आगे बढ़ते नहीं रह पाते, जैसा कि लोन बैम्बू ने किया था। हान सेन का चाकू पागलों की तरह घूम रहा था और उसका चाकू दिमाग पागल हो रहा था। उसका शरीर एक जानवर की तरह था जो जगह को टुकड़े टुकड़े कर सकता था। हान सेन को म्यान से उसका दिव्य चाकू मिल गया था, लेकिन वह उसे बस ले जा रहा था। यह उसका नहीं था, इसलिए जब उसने इसका उपयोग किया तो वह इसकी प्रत्येक शक्ति का उपयोग नहीं कर सका। लेकिन अब उस अवसाद के गुस्से के तहत हान सेन को अपने दुश्मन के खिलाफ जवाबी कार्रवाई करने के लिए अपनी सारी शक्ति और दिमाग लगाना पड़ा।
उस दबाव में उसका चाकू दिमाग उसके करीब आ रहा था और Han Sen teeth knife knife mind को और भी अधिक समझने में सक्षम था। ये हान सेन के साथ आत्मसात हो रहा था। नाइफ माइंड सिर्फ एक उपकरण था, लेकिन अब यह उसकी प्रवृत्ति के साथ एक हो रहा था। दांत चाकू चाकू दिमाग ने सब कुछ नष्ट कर दिया और उस विनाशकारी पागलपन ने हान सेन को जीने की इच्छा के साथ प्रेरित किया, यहाँ तक कि उस अवसाद के बावजूद भी। जब Han Sen teeth knife knife mind के साथ विलीन हो गया, तो घोस्ट टीथ नाइफ मजबूत हो गया। घोस्ट टीथ नाइफ ने हान सेन का पीछा किया क्योंकि उसके पास दैवीय चाकू दिमाग था। ये स्पष्ट रूप से हान सेन का अनुसरण नहीं कर रहा था। तो हान सेन की दिव्य चाकू दिमाग का उपयोग करने की सीमित क्षमता के साथ वह अभी भी घोस्ट टीथ नाइफ की असली शक्ति को अनलॉक करने में सक्षम नहीं था। लेकिन जब हान सेन ने ईश्वरीय चाकू दिमाग के साथ मिलकर काम किया, तो घोस्ट टीथ नाइफ की असली शक्ति हान सेन के माध्यम से शुरू हो गई। बूम! हान सेन को चाकू से घोस्ट टीथ नाइफ की डरावनी शक्ति का प्रवाह महसूस हुआ। यदि उसने इसे नहीं जगाया होता तो दानव नियंत्रण खो देता। लोन बम्बू के माथे पर एक निशान टूट गया। वहां एक आंख खुली और खून बहने लगा। हान सेन ने थाउजेंड फेदर क्रेन की आंख देखी थी, जो बिल्कुल साफ थी। लोन बैम्बू अलग था। लोन बम्बू की आसमानी आंख एक जानलेवा एहसास से भरी थी। इसे देखने मात्र से ही किसी की रूह कांप सकती है। जब आकाश की आंख खुली तो लोन बैम्बू की शक्ति बढ़ गई। यह अविश्वसनीय था। निराशाजनक गति और ताकत के साथ उसने हान सेन के सामने टेलीपोर्ट किया। हान सेन ने लोन बैम्बू पर वार किया, लेकिन लोन बैम्बू बच नहीं सका। उसने अपना हाथ बढ़ाया और घोस्ट टीथ नाइफ का ब्लेड पकड़ लिया। उसके हाथ से खून बह रहा था, लेकिन वह जाने देने का इरादा नहीं कर रहा था। हान सेन पीछे हट गया, लेकिन वह घोस्ट टीथ नाइफ को लोन बैम्बू की पकड़ से बाहर नहीं खींच सका। अपनी स्काई आई खोलने के बाद लोन बैम्बू अब कहीं अधिक मजबूत हो गया था। इससे पहले कि हान सेन दोबारा प्रतिक्रिया दे पाता, लोन बैम्बू की स्काई आंख ने लाल बत्ती जला दी। वह हान सेन की ओर आ रहा था। हान सेन अपने बाएं हाथ से लाल बत्ती को रोकना चाहता था, लेकिन लोन बैम्बू भी उस पर जेड तलवार घुमा रहा था। वो कुछ नहीं कर सकता था, इसलिए हान सेन को तुरंत प्रतिक्रिया देनी पड़ी। उसने अपना चाकू छोड़ दिया और लाल बत्ती और जेड तलवार से बच गया। जब वह लोन बैम्बू के पास से गुजरा, तो हान सेन ने अपने प्रतिद्वंद्वी की कलाई पर मुक्का मारा, जिससे उसके हाथ से जेड तलवार छूट गई।
वो उसे पकड़ने के लिए आगे बढ़ा। चाकू और तलवार ने अपने अपने स्वामियों को खो दिया था। यूँ चांदकोंग और बुजुर्गों ने कहा, ओह नहीं, यह क्या है? यूँ सुई ने अचानक घबराते हुए पूछा। यून चांदकोंग ने भौहें चढ़ाकर कहा, लोन बांस एक राक्षस से प्रभावित है। वह सब कुछ नष्ट करना चाहेगा। और हान सेन का भूत दांत चाकू एक दुष्ट चाकू है जो सब कुछ नष्ट करना चाहता है। हान सेन का दांत चाकू चाकू दिमाग में सक्रिय हो गया। इसमें बहुत विनाशकारी तत्व है। हालांकि यह लोन बैम्बू द्वारा धारण किया जाता है, ये दानव को और भी क्रोधित कर देता है। और और क्या? यूं सुई ने जल्दी से पूछा। यूं चांदकोंग की मुस्कुराहट अजीब थी। और लोन बैम्बू की जेड तलवार कोई पवित्र हथियार नहीं है। ये सिर्फ हुआन जेड स्पिरिट से बनी एक अभ्यास तलवार है। मजबूत होने के अलावा ये व्यावहारिक रूप से बेकार है। हान सेन ने अपने किंग क्लास हथियार को, जो उसके दांत चाकू कौशल के अनुरूप था, एक साधारण अभ्यास तलवार से बदल दिया है। और उसके ऊपर लोन बैम्बू की आंख खुली है। मुझे नहीं लगता कि हान सेन ज्यादा देर तक टिक पाएगा। कैसे? लोन बांस की जेड तलवार, यह अभ्यास तलवार कैसे हो सकती है? यून सुई और अन्य लोगों ने इसे आश्चर्य से देखा। हम्फ, यूं चांदकोंग ने आह भरी और कुछ नहीं बताया। लोन बैम्बू द्वारा घोस्ट टीथ नाइफ को पकड़ने के बाद बुरी उपस्थिति बढ़ गई, जिससे उसके भीतर जानलेवा शक्ति पैदा हो गई। वह एक राक्षस की तरह दिखता था जो पूरी दुनिया का विनाश चाहता था। बूम! वह हान सेन की ओर झपटा। चाकू की रोशनी एक राक्षस की तरह लग रही थी जो हान सेन को निगलने के लिए आ रहा था। ये दांतों की शक्ति के बिना दांत चाकू जैसा लग रहा था। हालांकि इसमें घोस्ट टीथ नाइफ शक्तियां थीं और साथ ही अवसाद शक्तियां भी थीं। जब हान सेन इसका उपयोग कर रहा था तब की तुलना में यह अब अधिक शक्तिशाली था। पैलेस लीडर, क्या आप हस्तक्षेप नहीं करने जा रहे हैं? हान सेन उस प्रहार को झेलने में सक्षम नहीं होगा। वे दोनों नष्ट हो जाएंगे, एक महिला ने स्काई पैलेस नेता पर भौहें चढ़ाते हुए कहा। नेता ने आंखें सिकोड़कर कहा, कोई जल्दी नहीं है। महिला को इससे दुख हुआ और उसने कहा, लोन बैम्बू आपका छात्र है और हान सेन यशा के लोगों में से एक है। यदि कुछ भी होता है तो आप स्वयं यशा को सूचित कर सकते हैं। आप जो चाहें कर सकते हैं, क्योंकि आप उससे डरते नहीं हैं। अखाड़े में हान सेन जेड तलवार चला रहा था। उसकी तलवार का दिमाग फट गया। उसने डरावने नाइफ माइंड पर हमला किया। तलवार के कौशल वे थे जिनका उपयोग लोन बैम्बू ने अभी अभी किया था। हथियारों के मालिकों की अदला बदली हो गई थी और अब कौशल की भी अदला बदली हो गई है।
लड़ाई जारी रही, किसी विजेता के उभरने की संभावना नहीं दिख रही थी। शत भाई लोन बांस चाकू का उपयोग कर सकते हैं और हान सेन तलवारों का भी उपयोग कर सकता है। यह अजीब है, वह लोन बैम्बू की तरह नहीं हो सकता जिसने जीवन भर बुरे सपने देखे हों। ठीक है, वह एकमात्र व्यक्ति है जो लोन बैम्बू से इस तरह लड़ सकता है। यहाँ तक कि यूं चांगकोंग जैसे राजा वर्ग के लोग भी आश्चर्यचकित थे। उन्हें उम्मीद नहीं थी कि हान सेन लोन बैम्बू के खिलाफ अभ्यास तलवार का प्रभावी ढंग से उपयोग करने में सक्षम होगा। उसकी तलवार चलाने की कुशलता बहुत डरावनी थी और जब वह चाकू चलाने की कला का प्रयोग करता था तो वह उससे भी अधिक मजबूत दिखाई देती थी। दुर्भाग्य से लोन बैम्बू द्वारा उसकी शक्तियों को थोड़ा दबा दिया गया था। वह अभी भी घाटे में था। लोन बैम्बू अपनी स्काई आई खुली और एक सक्रिय घोस्ट टीथ नाइफ के साथ हान सेन के अर्ध शरीर को कमजोर बना रहा था। हान सेन सावधान रह रहा था। वह जानता था कि वह यहाँ सुपर किंग स्पिरिट का उपयोग नहीं कर सकता और वह अपनी तलवार कौशल का उपयोग नहीं कर सकता। यही कारण है कि उसे लड़ने के लिए लोन बैम्बू की तलवार कौशल का उपयोग करना पड़ा। हान सेन ने चींटी रानी के निशान को बुलाया, फिर उसने खरगोश के जूते और लाल मिंक दस्ताने को बुलाया। अब हान सेन की स्थिति उतनी गंभीर नहीं थी। हान सेन ने लड़ाई को स्थिर किया, फिर अपना ध्यान वापस लड़ाई की ओर मोड़ लिया। लड़ाई इतनी रोमांचक थी कि छात्र सांस लेना भूल जा रहे थे। हर कोई बस हान सेन और लोन बैम्बू को देखता रह गया। वे एक भी क्षण चूकना नहीं चाहते थे। लोन बैम्बू का शरीर मजबूत होता जा रहा था। घोस्ट टीथ नाइफ उसके अवसाद से उत्पन्न हुआ था और उसकी पूरी शक्तियां दिखाई दे रही थीं। प्रत्येक स्लैश को जगह तोड़ने के लिए पर्याप्त शक्ति से भर दिया गया था। हान सेन के पास उतनी शक्ति नहीं थी, लेकिन उसकी तलवार चलाने की कला त्रुटिहीन थी। जब वह चला तो जैद तलवार कमल के फूल की तरह थी। वह किसी नुकसान में नहीं था, लेकिन लोन बैम्बू का अवसाद मजबूत होता जा रहा था और ये तेजी से बढ़ रहा था। उसके आसपास की उपस्थिति डरावनी होती जा रही थी। हान सेन को एक ही समय में लोन बैम्बू और अवसाद से लड़ना पड़ा। वह दबाव महसूस कर रहा था। अचानक लोन बैम्बू मैदान के फर्श पर वापस गिर गया। उसने अपनी दूरी बनाए रखी और वह बस हान सेन को देखता रहा। उसकी तीन आंखें लाल थीं और वे एक राक्षस की तरह लग रही थीं। हान सेन ने लोन बैम्बू को देखा, लेकिन उसे खुशी महसूस नहीं हुई। उसे भारीपन महसूस हुआ। लोन बैम्बू के हाथ में घोस्ट टीथ नाइफ था। उसकी मौजूदगी से ऐसा लग रहा था मानो आग लग गई हो। उसने अचानक एक वास्तविक आग उत्पन्न की और उसे आकाश में उड़ा दिया।
स्तर ऊपर, यूँ चांदकोंग और अन्य लोग हैरान थे। स्काई पैलेस के कई छात्र भी समझ गए कि क्या हो रहा है। जो कुछ भी हो रहा था, उसके बीच अकेला बांस मार्क्विस बनता जा रहा था। आकाश की आंख रक्तरंजित समुद्र की भांति लाल थी। जब लोन बैम्बू बदला तो स्काई आई का लाल समुद्र गहरा होने लगा। उस आंख से एक भयानक शक्ति निकल रही थी और इसने लोन बैम्बू के शरीर को और अधिक मजबूत बना दिया। घोस्ट टीथ नाइफ भी मजबूत होता जा रहा था। चाकू आग में लिपटा हुआ था, जैसे कोई राक्षस दहाड़ रहा हो। लोन बैम्बू ने मार्क्विस के रैंक को समतल कर दिया और युद्ध के मैदान के संतुलन को तोड़ दिया। घोस्ट टीथ नाइफ में शक्ति का अंतहीन उछाल आया, जिससे वह और मजबूत हो गया। चाकू की लपटें किसी राक्षस की लपटों की तरह थीं और इसने पूरे क्षेत्र को ढक लिया। हान सेन ने सोचा कि वह अपनी उपस्थिति और दिमाग से लोन बैम्बू से लड़ सकता है, लेकिन अब वह इतने दमन में था कि वह अपनी शक्तियों को भी जारी नहीं कर सका। पूरी जगह शांत थी, केवल टिमटिमाती छुरी ने अलाव की तरह गरजते हुए आवाज की। घोस्ट टीथ नाइफ की आग डरावनी होती जा रही थी। शक्ति बढ़ती रही और लोन बैम्बू सारा नियंत्रण खोने की कगार पर था। वह लड़ाई खत्म करने और हान सेन को मारने के लिए सबसे जोरदार हमला करने वाला था। चाकू की भयावह लपटें टूटे हुए मैदान पर अविश्वसनीय बल लगा रही थीं और फर्श पहले ही कुछ फीट नीचे गिर चुका था। हान सेन की चाकू वाली मानसिकता और अवसाद उसे नुकसान पहुंचा रहे थे। वह अपने शरीर के अंदर की शक्ति या संवेदनाओं को प्रकट नहीं कर सका। लेकिन इस तरह के दमन ने हान सेन को ऊर्जावान महसूस कराया। जब हान सेन जैसे लोगों पर अधिक दबाव डाला गया तो वे बहुत बेहतर प्रदर्शन कर सकते थे। लोन बैम्बू का सामना करना, जो अभी अभी मार्क्विस बना था, हान सेन की जीतने की इच्छा बढ़ गई। वह जिस नकारात्मकता से ग्रस्त था, उसका अब उस पर बहुत कम प्रभाव पड़ा। स्पेल का कवच सफ़ेद चमक रहा था। उसकी त्वचा और हड्डियां भूरे रंग की हो गईं। हान सेन के शरीर में खून उबल रहा था और गरज रहा था। हान सेन ने अपने हाथ में जैद तलवार उठाई। उस जैद तलवार में विशेष शक्तियों का अभाव था, लेकिन भीषण लड़ाई में उसमें इतनी अधिक दरारें नहीं आई थीं। यह इसके शिल्प की गुणवत्ता का प्रमाण था। हान सेन ने लोन बैम्बू की ओर देखा और फिर उसने जैद तलवार की धार पर वार किया। उसने उसमें शक्ति डाली, लेकिन शक्ति बहुत धीमी थी। ये तलवार के अंदर आराम कर रहा था और खुलने का इंतजार कर रहा था। हान सेन के व्यवहार को देखकर युन सुई ने युन सुशांत को पकड़ लिया और पूछा, क्या हान सेन इस अगले हमले को स्वीकार करने की उम्मीद कर रहा है? ऐसा ही लगता है। यूं सुशांत को भी समझ नहीं आया। यदि दोनों लड़ाके मार्क्विस होते तो हान सेन के पास एक मौका होता।
हालांकि उनके बीच एक पूरा स्तर होने के कारण हान सेन इस तरह के हमले का सामना करने में सक्षम नहीं था। यून चांगकोंग ने कहा, उनके पास इस हड़ताल को स्वीकार करने के अलावा कोई विकल्प नहीं है। क्यों? यू सुई ने भ्रमित होकर पूछा। अखाड़ा बहुत छोटा है। लोन बैम्बू के दानव ने पूरे क्षेत्र को बंद कर दिया है। यदि हान सेन अभी भी उस क्षेत्र में है तो वह इससे बच नहीं पाएगा। इसलिए उसे जो लेना है उसे जुटाना होगा, यू चांगकोंग ने कहा। क्या वह इससे बचाव कर सकता है? अल्स और मार्क्विस के बीच पूरे स्तर का अंतर है। यून सुई की आवाज़ कांप रही थी। वह परेशान लग रही थी। हाँ, वो इसे सहन कर सकता है। यून चांगकोंग के उत्तर देने से पहले कोई और अंदर आया और उसके लिए प्रश्न का उत्तर दिया। यून सुई ने आवाज़ की ओर देखा और उसने एक आदमी को मैदान की ओर घूरते हुए देखा। उसकी आंखें लाल थीं। वह मैदान पर मौजूद लड़ाकों से भी ज़्यादा घबराए हुए लग रहे थे। यू जिंग, तुम्हें कैसे पता कि हान सेन इस हमले को सहन कर सकता है? थाउजेंड फेदर क्रेन ने यू जिंग से पूछा। फेंघों गोलियां। मैंने उसे एक फेंघों गोली दी। यदि वह इसे लेता है तो वह अस्थायी रूप से मार्क्विस की शक्ति का उपयोग कर सकता है।
Please like and subscribe my channel Ace My Man Ace 4478.
इसलिए हाँ, वह इस हमले को झेल सकता है और जीतेगा। यू जिंग को ऐसा लग रहा था मानो वह खुद से बात कर रहा हो, खुद को बेहतर महसूस कराने की कोशिश कर रहा हो। फेंघों गोलियां। यून सुशांग और अन्य लोग हैरान थे। आपने उसे फेंघों गोलियां क्यों दी? मैं अपने पास मौजूद हर पैसे पर शर्त लगाता हूं कि वह लगातार दस बार जीतेगा। उसे जीतना है, ये या तो वह है या दिवालियापन है। यू जिंग को ऐसा लग रहा था जैसे उसके शब्दों को उसके दांतों से निचोड़ दिया गया हो। उसकी मुट्ठियां इतनी जोर से भींची हुई थीं कि उसके नाखून मांस में गड़ रहे थे। यदि हान सेन का प्रतिद्वंद्वी लोन बैम्बू नहीं होता तो यू जिंग इतना हताश नहीं होता, लेकिन मैच अब शुरू हो चुका था और सब कुछ दांव पर था। अगर हान सेन हार गया तो यू जिंग को एक विनाशकारी झटका लगेगा। फेंघों गोलियां लेना उसके लिए अच्छा है। उस स्थिति में हान सेन जीत सकता है। यू सुई यह सुनकर बहुत खुश हुई कि हान सेन के पास अभी भी मौका है। यू चांदकोंग ने आह भरते हुए कहा, अगर उसने शुरुआत में ही इसे खा लिया होता तो उसके पास एक मौका होता। अब बहुत देर हो चुकी है। बहुत देर हो गई क्या? यू जिंग ने मांग की। उसके अचानक डर ने उसे काफी असभ्य बना दिया। हालांकि यून चांदकोन को कोई आपत्ति नहीं थी। उन्होंने शांति से कहा, लोन बैम्बू का चाकू दिमाग पहले ही हान सेन पर केंद्रित हो चुका है। उसकी ओर से कोई भी गलती लोन बैम्बू को हमला करने के लिए प्रेरित करेगी। क्या आपको लगता है कि उसके पास गोली लेने का समय है?
यू जिंग ऐसा लग रहा था मानो उसे विद्युतीकृत कर दिया गया हो। वह मौके पर ही बेहोश हो गया। यू सुई अभी शांत महसूस कर रही थी, लेकिन अब वह फिर से घबरा गई थी। उसने कहा, हम क्या करें? क्या लोन बैम्बू हान सेन को मार डालेगा? ये संदिग्ध है कि नेता चुपचाप खड़ा रहेगा और हान सेन की हत्या होने देगा। लेकिन अगर उसने अब इसे रोक दिया तो लोन बैम्बू नष्ट हो जाएगा, यून चांगकोंग ने अफसोस के साथ कहा। अखाड़े में घोस्ट टीथ नाइफ की शक्ति बढ़ रही थी। हान सेन ने जेड तलवार को अपने और नाइफ माइंड के बीच पकड़ रखा था। वह एक पहाड़ की तरह था और उस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ा। हान सेन के शरीर में एक अद्भुत ऊर्जा प्रवाहित हो रही थी। ये डोंगक्सुआन सूत्र था। अपने प्रतिद्वंद्वी के दमन के तहत डोंगक्सुआन सूत्र को अंततः सफलता मिल रही थी। यह हर वर्ग बनता जा रहा था और डोंगक्सुआन आभा हान सेन को एक भव्य शक्ति से भर रही थी। हालांकि यह लोन बैम्बू के चाकू दिमाग से लड़ने के लिए पर्याप्त नहीं था, लेकिन ऊर्जा की रिहाई हान सेन की आंखों को साफ कर रही थी। नाइफ माइंड और डिप्रेशन ऐसी चीजें थीं जिन्हें हान सेन अनुक्रम श्रृंखलाओं के रूप में देख सकता था। वे हान सेन के चारों ओर एक विशाल मकड़ी के जाल की तरह दिख रहे थे। जब डोंगक्सुआन आभा मजबूत हो गई तो अनुक्रम श्रृंखला को समझना आसान हो गया। विवरण का वह स्तर जिसे उसने पहले कभी नहीं समझा था, अब स्पष्ट हो रहा था। बूम! डोंगक्सुआन सूत्र की शक्ति हान सेन के शरीर में विस्फोटित हो गई। यह ऐसा था मानो ये हान सेन के शरीर के अंदर की सभी कोशिकाओं को तोड़ रहा हो। हालांकि यह भावना विनाशकारी और अजीब थी, इसने हान सेन को जंजीरों के टूटने का एहसास दिलाया। नाइफ माइंड के दमन और अवसाद के तहत उसे काफी आराम महसूस हुआ। उसे ऐसा महसूस हुआ जैसे वह आग और हवा का सामना कर रहा है, लेकिन वे उसके खिलाफ होने के बजाय उसके चारों ओर भड़क रहे थे। दबाव अचानक गायब हो गया। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि यह कितना शक्तिशाली था, हान सेन की नज़र में ये सिर्फ एक अनुक्रम श्रृंखला थी। हान सेन के शरीर के अंदर दो अलग अलग शक्तियां उभर रही थीं और उन्हें जेड तलवार में डाला गया था। तलवार तेज रोशनी से चमकने लगी। दांत चाकू चाकू दिमाग ने हान सेन के तलवार दिमाग के साथ तालमेल बिठाना शुरू कर दिया। वे जिपर के दो हिस्सों की तरह एक साथ फिट होते हैं। जेड तलवार के अंदर दो पूरी तरह से अलग शक्तियां एक में मिल रही थीं। जेड तलवार की रोशनी ने चाकू की आग को बुझा दिया। हान सेन अपने सामने तलवार लेकर चुपचाप खड़ा रहा। वह एक देवता की तरह था जो चाकू की आग के बीच खड़ा था। लोन बैम्बू या घोस्ट टीथ नाइफ कितना भी ऊपर पहुंच जाए, वे हान सेन की शक्ति को दबा नहीं सके।
छात्र खुले मुंह से लड़ाई देखते रहे। हान सेन की शक्ति लोन बैम्बू जितनी मजबूत नहीं लग रही थी, लेकिन ऐसा लगा जैसे प्रतियोगी किसी तरह बराबर थे। स्थिति लगभग स्वविरोधाभासी लग रही थी। किंग वर्ग के पर्यवेक्षकों ने हान सेन की ऊर्जा को देखा और जब उन्होंने इसे देखा तो वे चौंक गए। उन्हें वही महसूस हुआ जो विद्यार्थियों को महसूस हुआ, लेकिन वे कुछ और समझ सकते थे। हान सेन लोन बैम्बू जितना शक्तिशाली नहीं था, जो एक मार्क्विस था, लेकिन ऐसा लग रहा था कि उसकी ऊर्जा को दबाया नहीं जा रहा था। वह मजबूत होता जा रहा था। इस तथ्य के बावजूद कि लोन बैम्बू का चाकू दिमाग लगातार बढ़ रहा था, हान सेन वजन के नीचे दब नहीं रहा था। उन दोनों से एक भयानक तीव्रता निकल रही थी और यह उनकी आंखों में दिखाई दे रहा था। लड़ाई देखने वाले छात्र अब हान सेन और लोन बैम्बू को नहीं देख रहे थे। ये सिर्फ एक दुष्ट दानव था जो एक सफ़ेद छाया से लड़ रहा था। जब दोनों की टक्कर हुई तो जैसे दिन ही रात हो गया। उनमें से किसी को भी बढ़त हासिल नहीं हुई और न ही उनमें से किसी को नीचे गिराया गया। बूम! दो शक्तियों को उनकी अधिकतम सीमा तक धकेला जा रहा था। उन्होंने एक सीमा पार कर ली और ड्रीम बीस्ट उस बल को रोकने में असमर्थ था जो वे छोड़ रहे थे। बिजली फैल गई और स्काई पैलेस के कई छात्रों को ऐसा लगा जैसे उनका सिर फट जाएगा। अकेला बांस दहाड़ उठा। उसने दोनों हाथों से घोस्ट टीथ नाइफ को अपने सिर के ऊपर उठा लिया। उसने हान सेन को नीचे गिराने के लिए उस डरावनी शक्ति को बुलाया। यून चांगकोंग और अन्य बुजुर्गों ने मुंह फेर लिया। वे जानते थे कि यह अगला हमला एक त्रासदी को जन्म देगा। अब वापस लौटने का कोई रास्ता नहीं था। स्काई पैलेस के नेता ने आह भरी। वह अपनी कुर्सी से खड़ा हुआ और इसमें शामिल होने के लिए खुद को तैयार किया। हान सेन ने लोन बैम्बू पर जैद तलवार तान दी। वह पर्वत के समान था। वह न तो डरा हुआ लग रहा था और न ही ऐसा लग रहा था कि वह एक भी कदम पीछे हटना चाहता हो। अकेला बांस भयावह लग रहा था। उसका शरीर और चाकू मिलकर एक हो गए। उसकी जानलेवा आग ज्वालामुखी की तरह भड़क उठी और आसमान में उगलने लगी। जब सभी ने सोचा कि लोन बम्बू काटने जा रहा है, घोस्ट टीथ नाइफ हवा में और स्थिर रहा। लोन बैम्बू ने हान सेन को, या यूं कहें कि उसकी तलवार को देखा। जब उसने ऐसा किया तो उसके चेहरे पर एक जटिल भाव आ गया। हरे घास के मैदान पर एक छोटी लड़की जो नौ साल की थी, एक जैद तलवार पकड़े हुए थी। उसके पास पोनीटेल थी। वह तलवार चलाने का अभ्यास कर रही थी और वह स्पष्ट रूप से एक नौसिखिया थी।
गलती से उसके सिर पर चोट लग गई और वह जमीन पर गिर गई। उसने तलवार फेंक दी और अपनी आंखों से आंसू पोंछ लिए। वानर, तुम क्यों रो रहे हो? एक युवक ने मुस्कुराते हुए पूछा। वो उसके बगल में बैठ गया और उसका सिर हल्के हाथ से पकड़ लिया। बड़े भाई, मैं अब तलवार से अभ्यास नहीं कर रहा हूँ। उस बेवकूफ़ी भरी तलवार ने मुझे परेशान कर दिया। वानर ने अपने आंसू पोंछते हुए कहा, तुम्हारी तलवार तुम्हें कैसे धमका सकती है? वह आपका सबसे वफादार छोटा लड़का है। यदि आप उसके साथ अच्छा व्यवहार करेंगे तो बदले में वह आपके साथ अच्छा व्यवहार करेगा, युवक ने जेड तलवार उठाते हुए कहा। वानर ने अपने होंठ उठाए और कहा, मुझे यह अच्छा लगता है। मैं इसे पोंछकर साफ करता हूँ और यहाँ तक कि इसमें अच्छी खुशबू भी लाता हूँ, लेकिन फिर भी यह मेरी बात नहीं सुनता। इससे गुस्सा आ रहा है। युवक हंसा। उसने जेड तलवार पकड़ रखी थी और जैसे ही वह घास पर खड़ा हुआ, उसने उसे घुमाना शुरू कर दिया। वह जेड तलवार उसके हाथ में हल्की थी, नृत्य में ड्रैगन की तरह चंचल। वानर, इसके साथ अच्छा व्यवहार करना इसे समझना है। इसे साफ कर देना पर्याप्त नहीं है। युवक ने अभ्यास करना बंद कर दिया और उसने इसे वापस लड़की को सौंप दिया और उसके सिर पर मल दिया। मुझे परवाह नहीं है, मुझे इससे नफरत है। यह मेरी बात नहीं सुनेगा। ये केवल आपकी बात सुनता है। वानर पागल लग रही थी, लेकिन फिर भी वो खुश दिख रही थी। एक बगीचे में एक युवक तालाब के किनारे लेट गया और बार बार उल्टी कर रहा था। वह अपनी हिम्मत बाहर निकालने वाला था। भाई, तुम ऐसे कैसे पी सकते हो? बड़ी चोटी वाली एक महिला घर से बाहर निकली। वह दौड़कर उस युवक के पास गई और उसकी मदद करने की कोशिश की। मुझ पर ध्यान मत दो, ये ठीक है, वह आदमी बुदबुदाया। भाई, फेल होना कोई बात नहीं है। मैं जानता हूँ कि आप सर्वश्रेष्ठ हैं और मैं जानता हूँ कि जीतने के लिए आपके पास वह सब कुछ है जो जरूरी है। तुम्हें मजबूत रहना होगा, महिला ने युवक को सीधा उठाते हुए ईमानदारी से कहा। युवक वापस जमीन पर गिर गया और बेहोश हो गया। वह इतना भारी था कि उसे बिना किसी मदद के उठाना संभव नहीं था। महिला ने उसे खींचने की कोशिश की, लेकिन वह ऐसा नहीं कर पाई। वह दौड़कर घर गई और कंबल इकट्ठा किया। इससे उसने उसे ढक लिया। फिर वो उसके पास बैठ गई और सितारों से प्रार्थना की। अगर वहाँ कोई भगवान है तो मुझे आशा है कि आप मेरे भाई की मदद कर सकते हैं और उसे रास्ता दिखा सकते हैं।
मैं इसके लिए कुछ भी करूंगा। चांद के नीचे वह आदमी आंखों में आंसू लिए जमीन पर लेटा हुआ था। वानर लोन बैम्बू ने जैद तलवार को देखा और अपने होंठ हिलाए। उसने शोर तो नहीं मचाया, लेकिन उसकी आंखों से पता चला कि वो कई चीज़ों के बारे में सोच रहा था। मैं गिर नहीं सकता, मैं नहीं गिर सकता, अगर मैं मरने जा रहा हूँ, यहाँ तक कि एक गंदी आत्मा के साथ भी, मुझे चलते रहना है। लोन बैम्बू के दांत हिल गए, लेकिन उसकी आंखें अटल लग रही थीं। चाकू की आग आकाश में राक्षस की तरह थी। ये नष्ट होने के बजाय लुप्त हो रहा था। लगता है अकेला बांस थोड़ा जाग गया है। स्काई पैलेस नेता के बगल वाली महिला आश्चर्यचकित लग रही थी। यूं चांदकोंग और बुजुर्ग खुश दिख रहे थे, लेकिन ये केवल एक सेकंड के लिए था। राक्षस की जड़ें बहुत गहरी थीं और कोई भी राजा वर्ग भी इसे पूरी तरह से दबा नहीं सकता था। यह उल्लेखनीय था कि लोन बैम्बू अपने दिमाग को इस स्थिति में वापस लाने में कामयाब रहा, लेकिन उसके पास राक्षस की इच्छा को दबाने का कोई रास्ता नहीं था। हान सेन ने लोन बैम्बू को देखा और आश्चर्यचकित रह गया। लोन बैम्बू ने आखिरी क्षण में राक्षस को नियंत्रित कर लिया। उन्होंने इसमें हार नहीं मानी। लोन बम्बू का शरीर कांप उठा। उसने ऐसा दर्द सहा था जिसका वर्णन नहीं किया जा सकता। वह डरावना अवसाद और चाकूबाजी उसके अंदर से खत्म होती जा रही थी। हर कोई बहुत खुश लग रहा था। लोन बैम्बू ने राक्षस को वापस उसके शरीर में धकेल दिया। अब वह भूत से भी अधिक डरावना था। सभी सरदार प्रसन्न हुए। उन्हें कोई अंदाजा नहीं था कि उसने ऐसा कैसे किया। हान सेन ने अपनी शक्तियां दूर रख दी। उसने जैद तलवार नीचे की और लोन बैम्बू की ओर देखा। शक्ति अब अखाड़े को घेर नहीं रही थी। लोन बैम्बू ने घोस्ट टीथ नाइफ हान सेन की ओर फेंक दिया। उसने सरलता से कहा, मैं एक मार्क्विस हूँ, मुझे लड़ना नहीं चाहिए, आप ये राउंड जीतें। हान सेन ने घोस्ट टीथ नाइफ उठाया और जैद तलवार सौंप दी। लोन बैम्बू ने जैद तलवार स्वीकार कर ली, उसे साफ कर दिया और अपनी म्यान में रख लिया। वह तलवार उसकी सबसे कीमती संपत्ति थी। लोन बैम्बू को जाते देख हान सेन ने खुद से बात की। उसके शरीर में एक राक्षस है, लेकिन उसके दिल में एक देवदूत है। अपरिचित आदमी। किसी को उम्मीद नहीं थी कि यह डरावना तमाशा इस तरह खत्म होगा, लेकिन इससे समग्र उत्साह पर कोई असर नहीं पड़ा। उस लड़ाई के खत्म होने के काफी देर बाद भी लोग इसके बारे में बात करते रहे। जिन लोगों ने वह लड़ाई देखी, वे लड़ाकों का रूप नहीं भूले। वे कभी नहीं भूलेंगे।